दोस्तों, आप सभी का आज के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है और आज का टॉपिक है types of banks in India. आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बैंक्स हिंदुस्तान में कितने प्रकार की होती हैं। बहुत से लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि प्राइवेट बैंक क्या होती है, सरकारी बैंक क्या होती है और बहुत प्रकार की बैंक्स होती है, तो उनको कन्फ्यूजन होता रहता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको इस सारी कन्फ्यूजन को ख़त्म करने वाला हूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, डोंट वेस्ट टाइम। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा structure and types of banks in India. तो इसमें सबसे पहला पार्ट होता है हमारा public sector Bank, जिसे आप कहते हैं सरकारी बैंक, मतलब गवर्नमेंट बैंक। तो ये कौन-कौन सी होती हैं? तो सबसे पहला होता है State Bank of India, State Bank of India. इसके अलावा नेशनलाइज्ड बैंक्स, जितनी भी हिंदुस्तान के अंदर नेशनलाइज्ड बैंक्स होती हैं, जैसे कि Bank of India, Central Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, ये सारी की सारी सरकारी बैंक्स होती हैं। थर्ड नंबर पर अगर हम बात करें अदर public sector Bank में आईडीबीआई बैंक, ये भी हमारी सरकारी बैंक होती है, मतलब public sector Bank होती है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि सरकारी बैंक हम किसे बोलते हैं। इसके बाद हम चलते हैं आरआरबीज। आरआरबीज का फुल फॉर्म होता है रीजनल रूरल बैंक्स। अब ये क्या होती हैं? इनका जो ओनरशिप या हम कहें कि कैपिटल जो प्रोवाइड की जाती है 50% की जाती है सेंट्रल बैंक के द्वारा, 15% पंद्रह परसेंटेज दी जाती है स्टेट, स्टेट गवर्नमेंट बैंक के द्वारा, और थर्ड हमारा पॉइंट है स्पॉन्सर, स्पॉन्सरशिप बैंक जो होती है उनके द्वारा 35% होती है, मतलब जो उनको स्पॉन्सरशिप करती है। अब ये कौन-कौन सी बैंक्स होती हैं इस लिस्ट में, आपको ये कन्फ्यूजन होगा कि भाई आरआरबीज के दो चार एग्जाम्पल दीजिए, क्या-क्या नाम होते हैं। तो उनके कुछ एग्जाम्पल मैंने आप लोगों के लिए लिखा हुआ है, जैसे Aryavart bank, Karnataka Gramin bank, Himachal Pradesh Gramin bank और Sarva Haryana Gramin bank, Tripura Gramin bank, Uttarakhand Gramin bank, Maharashtra Gramin bank, Vidarbha Konkan Gramin bank. तो ये जितने भी एग्जाम्पल्स हैं ये सभी ग्रामीण बैंक हैं। आर्यावर्त आपने देखा होगा यूपी में हर जगह आपको आर्यावर्त बैंक मिल जाएगी देखने के लिए। दूसरा, तीसरा हम बात करेंगे प्राइवेट सेक्टर बैंक्स क्या-क्या होती हैं। <clears throat> तो प्राइवेट सेक्टर बैंक में, अ, जो बैंक्स होती हैं, पहली चीज़ होता है कि इंडियन प्राइवेट बैंक, मतलब जो इंडिया के अंदर जो प्राइवेट बैंक है वो, foreign private bank, payments bank, small finance bank, local area banks, तो ये सारी की सारी बैंक्स प्राइवेट होती हैं। तो इसमें एग्जांपल देता हूँ मैं आपको कि जैसे हिंदुस्तान में जो प्राइवेट बैंक है, मतलब इंडियन जो प्राइवेट बैंक है वो है ICICI bank, HDFC, IndusInd bank, इसके अलावा बहुत सारे बैंक हैं जैसे कोटक बैंक। तो ये सारी की सारी बैंक प्राइवेट है, इंडियन प्राइवेट। दूसरा हम बात करेंगे फॉरेन प्राइवेट बैंक की। अब फॉरेन प्राइवेट बैंक क्या होती है कि इनका जो हेडक्वार्टर होता है जो फॉरेन में होता है, विदेश में होता है, लेकिन वो हिंदुस्तान के अंदर अपना व्यापार चला रही हैं। इनका एक एक ऑफिस हमारे हिंदुस्तान में है। तो जैसे कि सिटी बैंक, एचएसबीसी और बहुत सारी बैंक होती हैं, जैसे डच बैंक, राइट, और बैंक ऑफ अमेरिका, ऐसे बहुत सारी बैंक्स हिंदुस्तान के अंदर आपको मिल जाएंगी। और जनरली ये जो बैंक्स हैं बड़े बड़े शहरों में आपको ज़्यादा मिलती हैं। इसके अलावा होता है पेमेंट्स बैंक। हिंदुस्तान के अंदर एक नई कैटेगरी स्टार्ट हुई है पेमेंट्स बैंक की। तो ये पेमेंट्स बैंक क्या होता है, फिनो पेमेंट्स बैंक इस कैटेगरी में आती है, पेटीएम बैंक भी इसमें आती है और इंडिया पोस्ट इस कैटेगरी में आती है, पेमेंट्स बैंक की कैटेगरी में। दूसरा है हमारा small finance bank. Small finance bank कौन कौन सी होती हैं, आपने सुना, सुना होगा AU small finance bank, Utkarsh small finance bank और बहुत सारे स्मॉल फाइनेंस बैंक हिंदुस्तान के अंदर अब बन गए हैं। लोकल एरियाज बैंक की बात करें तो लोकल एरिया बैंक्स हमारे कौन कौन सी हैं, जैसे coastal local area bank limited. इसके बाद बात करेंगे हम दूसरा है कि कृष्णा भीम समृद्धि लैब लिमिटेड और, अ, सुभद्रा लोकल बैंक लिमिटेड। तो ये सारी की सारी हमारी जो हैं लोकल एरिया बैंक्स कहलाती है। इसके बाद हम बात करेंगे कोऑपरेटिव बैंक्स। अब कोऑपरेटिव बैंक्स कौन कौन सी होती है, तो उनका क्लासिफिकेशन किया है। कोऑपरेटिव बैंक्स होती हैं urban cooperative bank, district central cooperative bank और लैंड डेवलपमेंट बैंक्स। ये सभी कोऑपरेटिव बैंक्स होती हैं। और ये कौन कौन सी होती है एग्जाम्पल के लिए, तो पहला मैंने एग्जाम्पल आपके सामने लिखा है अभ्युदया कॉपरेशन बैंक, दूसरा अहमदाबाद मर्केंटाइल कॉपरेशन बैंक और तीसरा हम बात करें डोंबिवली नगरी सहकारी बैंक और Indian mercantile cooperative bank limited और हमारी लास्ट है उत्क-, Uttar Pradesh state cooperative bank limited. इसके अलावा बहुत सारी कोऑपरेटिव बैंक्स होती हैं, वो आपको मिल जाएगा लिस्ट। तो उम्मीद है ये बैंक का स्ट्रक्चर आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अगर कोई व्यक्ति आपसे पूछे कि सरकारी बैंक क्या होती है, आरआरबी क्या है, प्राइवेट क्या होती है, कोऑपरेटिव बैंक्स क्या होती है, तो आप इस स्ट्रक्चर के माध्यम से आप अच्छी तरह समझ जाएंगे कि ये बैंक कौन-कौन सी होती है। और दोस्तों अगर आपको इनके बारे में और डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपको और डिटेल वीडियो बना दूंगा कि पेमेंट्स बैंक का काम क्या होता है, स्मॉल फाइनेंस बैंक का काम क्या होता है, लोकल एरिया बैंक की डेफिनेशन क्या होती है और सरकारी बैंक क्या होती है, फुल फ्लैश बैंक क्या होती है, राइट। ये सारा का सारा वीडियो मैं आपकी रिक्वेस्ट पर बना दूंगा अगर आपको रिक्वायरमेंट होगी तो। उम्मीद है दोस्तों कि बैंक का क्लासिफिकेशन और हिंदुस्तान में कौन-कौन सी बैंक चलती है इसकी जानकारी आपको अच्छी तरह हो गई होगी। सो वीडियो अगर दोस्तों अच्छा लगा हो तो शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much.